तो भाई we ended our lecture, last lecture on a topic in which we were planning to do a question, है ना। हमने एक टॉपिक पर lecture एंड किया था अपना, dissociation of polyprotic acids and polyacidic bases, जिसमें हमने एक क्वेश्चन लिखा था। हमने कहा था भाई इसके मदद से हम समझेंगे कि इस डिसोसिएशन को हम कैसे करेंगे। इसके पहले हम काफी केसेस ऑलरेडी देख चुके हैं जहां हमारे पास वीक एसिड्स और बेसिस के डिसोसिएशन कैसे होते हैं वो देख चुके, स्ट्रॉन्ग एसिड बेसिस के सॉल्यूशंस के पीएच कैसे कैलकुलेट करते हैं वो देख चुके, उसके पहले पीएच पीओएच वगैरह कैसे लिखा जाता है, कैसे कैलकुलेट किया जाता है, ये सब हमने कर लिया था ना। Equilibrium लिखना सीख लिया, बहुत कुछ पढ़ लिया था। इससे आगे हमको कंटिन्यू करना है यहाँ से कि dissociation of polyprotic acids and polyacidic bases, जिसमें हमने क्वेश्चन लिखा था कि for 0.1 molar aqueous solution of H2CO3 Ka1 दे रखा है, Ka2 दे रखा है, calculate equilibrium concentration of H plus, HCO3 minus and CO3 2 minus, है ना। यहां तक आपने लास्ट क्लास के एंड तक लिख लिया था, लिखा था सबने। चलो तो अब अपन समझते हैं कि भाई कैसे लिखेंगे। पॉलीप्रोटिक एसिड्स मतलब जो एक से ज्यादा H plus देते हैं उनके लिए Equilibrium कैसे लिखा जाएगा, उनको सॉल्व कैसे किया जाएगा, उसमें किन चीजों को इग्नोर कर सकते हैं, हम हम कैलकुलेशंस आसान कैसे कर सकते हैं अपने लिए। तो लिखना शुरू करें? हाँ भाई करें, ठीक है। तो पहले समझ लो तुम लोग, उसके बाद लिख लेना, मैं टाइम दूंगा। देखो एक बार स्क्रीन पर, आपके पास H2CO3 एक एसिड है। तो नॉर्मली जब आप पहले लिखते थे तो आप कैसे लिख देते थे कि सर H2CO3 अगर टूटेगा तो ये दो H plus दे देगा और CO3 2 negative दे देगा, ऐसे लिखते थे। मैंने लिखना नहीं है अभी इसको, मैं रब कर दूंगा। तो अगर ये पूरा डिसोसिएट होता है तो, तो ऐसे ही होगा। पॉइंट is कि this is a weak acid. Weak acid है तो पूरा डिसोसिएट नहीं होगा, पूरा डिसोसिएट नहीं होगा तो हम सिंगल स्टेप में इस तरीके से नहीं लिखेंगे। अगर हम Equilibrium की बात कर रहे हैं तो if we are talking about equilibrium तो हम ऐसे नहीं लिखेंगे। कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन कराते थे तो हम लिख देते कि भाई इसने दो H plus दे दिए तो इसको दो OH माइनस चाहिए, वो that is when it is completely new getting neutralised, जब पूरा का पूरा इसको न्यूट्रलाइज कर रहे हैं तो। बट हम यहाँ तो हम न्यूट्रलाइजेशन की बात ही नहीं कर रहे, तो इस तरीके से नहीं लिखेंगे। हमको क्वेश्चन में दो के ए दे रखे हैं, इसका मतलब कि there are to Equilibrium, मतलब एक्चुअली इसका मतलब नहीं है, ये दो के इसलिए दे रखे हैं क्योंकि ये दो Equilibrium बनाता है। तो दो Equilibrium है एसिड के, दो अलग अलग बार H plus देता है, इसलिए दो के दे रखे हैं। That is why two values of K are given. कैसे बनाता है Equilibrium? सबसे पहले H2CO3 जो है ये टूटेगा तो एक बात याद रखना बच्चों, पॉलीप्रोटिक एसिड हो या पॉली एसिडिक बेस हो, एक ही स्टेप में सारे H प्लस वीक अगर है तो नहीं देगा। It will be a step wise dissociation, मतलब एक बार में एक H प्लस मिलेगा तो जो बचेगा वो होगा HCO3 माइनस। तो ये अगर वीक एसिड है तो ये उसका कॉन्जुगेट बेस हो जाएगा। याद है चैप्टर की बिगनिंग में समझाया था वीक एसिड कॉन्जुगेट बेस, <clears throat> है ना। Protic is basically H plus देने वाला, H plus is basically proton कहा जाता है H प्लस को। तो हाँ, जब एक H प्लस देगा तो एक कॉन्जुगेट बेस बनाएगा, ये पहला स्टेप होगा। इसका Equilibrium कांस्टेंट अपने को दे रखा है के ए वन, जिसकी वैल्यू दे रखी है ten to the power minus five. और सुनना इस बात को, अगला स्टेप आपके पास जो होगा वो होगा HCO3 नेगेटिव, जो फिर H प्लस देगा और CO3 टू नेगेटिव बच जाएगा। इस केस में ये आपका वीक एसिड की तरह बिहेव कर रहा है और ये आपका हो गया कॉन्जुगेट बेस। ये बात समझ आ रही है? और ये सब बातें बच्चों रिवाइज करते रहना क्योंकि आगे जाके काम आएंगी। बफर वगैरह जब आगे पढ़ाऊंगा तो ये काम आएगा कि भाई ये वीक एसिड और उसका कॉन्जुगेट बेस क्या है, ये वीक एसिड है, इसका कॉन्जुगेट बेस ये है, है ना। H2CO3 का कॉन्जुगेट बेस ये नहीं है, इन दोनों में रिलेशन नहीं है। जहां सिंगल H प्लस का डिफरेंस होता है वहीं रिलेशन आती है कि वीक एसिड और कॉन्जुगेट बेस, वीक एसिड और कॉन्जुगेट बेस। ठीक है, तो ये सब बातें अपने को समझनी है। तो के टू दे रखा है ten to the power minus nine, है ना। अभी लिख लेना है, मैं एक सेकंड टाइम दूंगा आपको। अब अपने को इसका Equilibrium लिखना है। आप Equilibrium लिखोगे तभी आप बता पाओगे कि भाई इसकी कॉन्सेंट्रेशन क्या है, HCO3 माइनस की क्या है, CO3 टू माइनस की क्या है। यही पूछी ना आपसे, Equilibrium पर कॉन्सेंट्रेशन क्या है, हाँ या ना? ठीक है, तो देखो इसको कैसे करेंगे अपन। अपने को कॉन्सेंट्रेशन दे रखी थी 0.1 मोलर H2CO3 की। अब अपने को नहीं पता कि ये कितना टूटता है, हमने मान लिया कि x डिसोसिएट हुआ Equilibrium आने तक, है ना, 0.1 में से x खत्म हो गया। तो H2CO3 की वजह से H प्लस कितना बना होगा, x बना होगा, और HCO3 माइनस भी x बना होगा, टोटल में x बना होगा, हाँ या ना। तो अगले Equilibrium के लिए HCO3 माइनस ओरिजिनली अवेलेबल कितना हो गया होगा, x टोटल में। मतलब ऑब्वियसली Equilibrium दोनों चलते रहते हैं, थोड़ा ये बना फिर वो आगे टूट गया, फिर और बना फिर आगे टूट गया, बट हम तो कह रहे हैं Equilibrium पहुंचने तक टोटल जितना H2CO3 से HCO3 माइनस बना उस टोटल को हमने x लिख दिया। ठीक है, अब खत्म भी होगा क्योंकि आगे Equilibrium में जाएगा। तो आपके पास देखो सॉल्यूशन में ये कंडीशन तो H2CO3 की वजह से है। किसकी वजह से? H2CO3 की वजह से, कि H2CO3 की वजह से H प्लस जो है वो X है ऑलरेडी, और इसकी वजह से HCO3 माइनस जो है वो ये है। लेकिन ये भी तो कंज्यूम होगा, खत्म होगा ना, ये यहाँ जाके कुछ कंज्यूम होने वाला है, तो अपन इसको लिखेंगे माइनस वाई, ये मान लो Y खत्म हो जाता है। <clears throat> तो अगर ये Y खत्म हो गया तो प्रोडक्ट में Y बनेगा, और प्रोडक्ट में Y बनेगा तो H प्लस भी Y आएगा और CO3 माइनस भी Y आएगा। तो आपको Y दोनों जगह लिखना पड़ेगा H प्लस में, क्योंकि आपको पहले बताया था कि एक ही सॉल्यूशन के अंदर <clears throat> एक ही आयन की दो अलग अलग कॉन्सेंट्रेशन नहीं हो सकती। सही बात है ना भाई, ये पूरा का पूरा दो Equilibrium आपके पास एक कंटेनर के अंदर चल रहे हैं। <clears throat> तो ये Equilibrium था, इससे कुछ H प्लस आया तो H प्लस यहाँ ऑलरेडी अवेलेबल है ना। फिर इसके टूटने से कुछ Y H प्लस आया तो वो Y H प्लस इसके लिए भी कंसिडर होगा, क्योंकि H प्लस तो एक ही है ना, स्पीशीज H प्लस तो एक ही है, तो उसकी दो अलग अलग कॉन्सेंट्रेशन नहीं हो सकती। ऐसा नहीं हो सकता कि आपने पानी के अंदर NaCl डाल दिया और CH3CONA डाल दिया, तो आपने दो अलग अलग लिखा कि Na प्लस की कॉन्सेंट्रेशन NaCl में अलग और CH3CONA में अलग। भाई Na प्लस की तो टोटल कॉन्सेंट्रेशन ही लिखोगे ना आप पानी के अंदर, अगर दो अलग अलग जगह से भी सोडियम आएगा तो, है ना। बिल्कुल, तो ये आपने यही किया कि भाई H प्लस दो जगह से आ रहा है, लेकिन टोटल तो टोटल ही लिखा जाएगा, उसकी जो कॉन्सेंट्रेशन होगी Equilibrium पर। तो अलग अलग Equilibrium में तो होने दो ना बेटा। अक्षत कैसी बात कर रहे हो यार, H प्लस तो रिएक्ट कर रहा है, H प्लस कौन सा रिएक्ट करेगा ये थोड़ी कह सकते हो। आपके पास सॉल्यूशन है, इस सॉल्यूशन में एक Equilibrium इन तीन चीजों के बीच में, दूसरे में ये तीन चीजों के बीच में, तो H प्लस बढ़ थोड़ी गए कि भाई आधे H प्लस यहाँ चले गए और आधे H प्लस यहाँ चले गए। आपके पास तो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन में सारे आयन पड़े हुए हैं, एक आयन, दूसरा आयन, तीसरा आयन और चौथा आयन, चार ही आयन तो है टोटल। ये चार आयन मिलके दो Equilibrium बना रहे हैं ना, एक ही कंटेनर में। तो एक ही कंटेनर में एक ही आयन की दो अलग अलग कॉन्सेंट्रेशन हो सकती है क्या? नहीं होंगी, बिल्कुल, है ना। तो ये हमेशा याद रखो, एक ही कंटेनर के अंदर एक ही आयन की दो अलग अलग कॉन्सेंट्रेशन नहीं होंगी। तो अगर एक आयन है वो चार Equilibrium में भी है ना, तो उसकी कॉन्सेंट्रेशन चारों Equilibrium के लिए नेट क्या हो जाएगी? सेम। ये बात समझ में आती है?
आती है ना, है ना? अगर आपको दिक्कत आ रही हो तो इसको इस तरीके से समझ लो, हमने ब्रेक करके लिख दिया, बट आप तो इसको इस तरीके से समझ लो कि भाई H two C O three जो है ये पड़ा हुआ है सॉल्यूशन में, ये H प्लस पड़ा हुआ है और आपके पास H C O three minus पड़ा हुआ है और C O three two minus पड़ा हुआ है, है ना, प्लस भी हटा देते हैं यहाँ से, और H प्लस पड़ा हुआ है। अब क्या हो रहा है कि ये एक कंटेनर के अंदर रखे हैं, है ना। अब क्या हो रहा है कि एक Equilibrium H two C O three बना रहा है इनके साथ, कि इनकी कॉन्सेंट्रेशन का जो रेशियो आना है के ए वन जो है वो किसके बराबर आएगा, concentration of H plus into H C O three minus upon H two C O three. और एक Equilibrium बन रहा है इनके साथ जहां के टू आएगा आपका H plus into C O three two minus upon H C O three minus. तो सॉल्यूशन के अंदर थोड़ी अलग अलग रखे हुए हैं, सॉल्यूशन के अंदर तो ये चार ही स्पीशीज पड़ी हुई हैं, वो तो इनमें से तीन की कॉन्सेंट्रेशन से के ए वन का रिलेशन आता है, या के ए वन डिसाइड करेगा कि इन तीन की कॉन्सेंट्रेशन में क्या इफेक्ट आएगा और इन तीन की कॉन्सेंट्रेशन पे किसका इफेक्ट आएगा, के ए टू का। तो H two C O three is governed only by K A one, C O three two minus is governed only by K A two, लेकिन इन दोनों की कॉन्सेंट्रेशन में किसका इफेक्ट आएगा, के ए वन और के ए टू दोनों का। बात समझ आ रही है? बिल्कुल। तो अब ये आपको आगे के लिए समझ के रखना है इस बात को कि एक ही सॉल्यूशन के अंदर अगर चार स्पीशीज भी हैं या एक ही स्पीशीज एक ही कंटेनर के अंदर चार Equilibrium में भी जाएगी तो भी उसकी जो कॉन्सेंट्रेशन है वो चारों Equilibrium में आप सेम ही लिखोगे, क्योंकि एक ही कंटेनर के अंदर है ना। तो कॉन्सेंट्रेशन कैसे बदल सकती है? ऐसा कैसे हो सकता है कि H प्लस उसी कंटेनर के अंदर एक जगह वन मोलर है और उसी कंटेनर के अंदर एक जगह हाफ मोलर है? ये तो पॉसिबल ही नहीं है ना। हाँ आयुष बेटा वैसे समझ सकते हो बिल्कुल। हाँ, तो इसी को साइमल्टेनियस Equilibrium कहते हैं, ठीक है, जो मैंने तुमसे बात कही थी कि भाई this is known as simultaneous equilibrium, इसी को हम साइमल्टेनियस Equilibrium कहेंगे। बात समझ आ रही है कि भाई जब आपके पास एक से ज्यादा Equilibrium हो जहां कुछ चीजें कॉमन हो तो उनकी कॉन्सेंट्रेशन आपको दोनों Equilibrium में बराबर लिखनी पड़ेगी। इसी को साइमल्टेनियस Equilibrium कहते हैं कि एक से ज्यादा चीजें दो अलग अलग Equilibrium में पार्टिसिपेट कर रही हैं simultaneously, they are in multiple equilibriums, इसलिए उसको साइमल्टेनियस Equilibrium कह रहे हैं हम। तो अब समझ में आ गया कि इसको x माइनस वाई अगर एक जगह लिखा है तो दूसरी जगह भी x माइनस वाई लिखना पड़ेगा। मतलब क्या है कि पहले Equilibrium से अगर ये x बना था और दूसरे Equilibrium में y खत्म हो गया तो नेट कॉन्सेंट्रेशन इसकी x माइनस वाई बचेगी Equilibrium पर। और H प्लस जो है ये पहले Equilibrium से x बना था, सिर्फ पहले Equilibrium का कंट्रीब्यूशन, और दूसरे Equilibrium का कंट्रीब्यूशन y था, तो नेट कॉन्सेंट्रेशन Equilibrium पर x प्लस वाई आएगी। आई बात समझ में? क्लियर? ठीक है, अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ तक लिख लो, लिख लो जल्दी से अगर अभी तक नहीं लिखा हो तो। अब हम देखते हैं कि इसको आगे सॉल्व कैसे करेंगे हम। हाँ वैभव, सही बात है कि यहाँ के वन के टू देखेंगे और उससे हम फिर यहाँ चीजों को अप्रोक्सीमेट करना शुरू करेंगे, इग्नोर करना शुरू करेंगे। तो मैं एक बार लिखवा दूँ एक्सप्रेशंस आपको, उसके बाद अप्रोक्सीमेशन सिखाता हूँ। तो इसके नीचे अब अपने को लिखना है के वन का एक्सप्रेशन लिख लेते हैं। Therefore K A one is equal to, मैं अब कॉन्सेंट्रेशंस डायरेक्टली लिख रहा हूँ, वेरिएबल नहीं लिख रहा हूँ कि H plus into H C O three minus upon H two C O three, ठीक है। I am writing it directly, x plus y into x minus y upon 0.1 minus x, और K A two is equal to x plus y into y upon x minus y. हाँ अक्षत, तो अभी एक स्टेटमेंट लिखवा दूं, उसके बाद अप्रोक्सीमेशन सिखाऊँगा कि बहुत सारी चीजें इग्नोर हो जाएँगी यहाँ पे, लेकिन बता देता हूँ कि दिक्कत क्या है। देखो ये बनेगी क्वाड्रेटिक, लेकिन दो वेरिएबल में ना, x इंटू वाई की क्वाड्रेटिक बन जाएगी, एक्स स्क्वायर का टर्म, वाई स्क्वायर का टर्म और एक्स वाई का टर्म आएगा। तो दो वेरिएबल की क्वाड्रेटिक आएगी जिसको सॉल्व करने में दिक्कत आती है हमको। यहाँ भी एक्स वाई का टर्म आएगा। तो हम क्या करेंगे कि हम अप्रोक्सीमेशंस लेंगे जिससे हम कैलकुलेशन कर सकें चीजों का। तो इसके नीचे एक स्टेटमेंट लिखेंगे कि if competing equilibriums, if competing equilibriums contribute to concentration of common ions, if competing equilibriums contribute to concentration of common ions, and the equilibrium constants and the equilibrium constants of these equilibriums in bracket K1 by K2 are greater than equal to 10 to the power 3. नहीं नहीं, not necessarily product of one and reactant of other. देखो इसमें जरूरी नहीं है कि इसका प्रोडक्ट दूसरे का रिएक्टेंट या प्रोडक्ट ही हो, कॉमन आयन है बस, है ना। जैसे इसका प्रोडक्ट इसका रिएक्टेंट हो गया, बट इसका प्रोडक्ट और इसका भी एक प्रोडक्ट है, तो कॉमन आयन मतलब दोनों में जो कॉमन हो इनको कॉमन आयन कह रहे हैं। तो हम ये कह रहे हैं कि अगर ऐसा कुछ कंडीशन है कि भाई दो Equilibrium है जो एक साथ साइमल्टेनियसली हैं, प्रोडक्ट बनाना चाह रहे हैं, एक दूसरे से कंपीट कर रहे हैं, तो उस केस में अगर आपका दो Equilibrium का जो रेशियो है के वन और के टू वो हजार या उससे बड़ा आ जाता है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि पहले Equilibrium का कांस्टेंट के बड़ा है और दूसरे का उससे हजार गुना छोटा है, थाउजेंड टाइम्स स्मॉलर। हाँ या ना, यही वाली बात हो गई ना, ये लिखने का मतलब। तो, तो इस केस में क्या होगा, then neglect the contribution of second equilibrium, then neglect the contribution of second equilibrium. इस बात का मतलब क्या हो गया कि भाई के वन और के टू का रेशो देखो आप, तो ये जनरली हजार से बड़ा रहता है, तो ये अगर हजार या उससे बड़ा आ गया तो क्या इसका मतलब हुआ कि इसका के बड़ा है, यानी ये फॉरवर्ड शिफ्टेड ज्यादा है, और इसका के छोटा है तो ये फॉरवर्ड शिफ्टेड कम होगी बेटा, है ना, कम होगी। तो इस केस में क्या हो गया कि x की वैल्यू बड़ी आएगी, the value of x will be more and value x will be, value of y will be less. तो अगर एक वैल्यू बड़ी आ रही है दूसरी छोटी आ रही है तो हम छोटी वैल्यू को इग्नोर कर सकते हैं, और अभी वैल्यू निकालेंगे तो तुमको दिख जाएगा कि भाई इग्नोर किया था तो हमने गलत नहीं किया था। जब फाइनल वैल्यू आएगी ना तुम अप्रोक्सीमेशन का तो तुमको दिख जाएगा कि भाई हमारा अजम्पशन सही था। अच्छा दूसरी बात, चलो इसके रेशो में तो के वन बड़ा है, बट क्या के वन एब्सोल्यूट वैल्यू में भी बड़ा आ रहा है क्या?
नहीं, छोटा है ना, टेन की पावर माइनस फाइव है तो छोटी वैल्यू है। तो जब k छोटा होता था तो इसका डिसोसिएशन बड़ा आएगा कि कम आएगा? X की वैल्यू बड़ी आएगी कि छोटी आएगी पॉइंट वन के रिस्पेक्ट में? कम आएगी। तो हम इसको भी इग्नोर कर देंगे कि भाई इसको भी इग्नोर करके देख लेते हैं कि x हम मान रहे हैं कि छोटा ही आने वाला है क्योंकि k छोटा है, फिर देख लेंगे अपन। तो वो अप्रोक्सीमेशन अपन ऑलरेडी करते चले आ रहे हैं ना कि k छोटा होता था तो हम x को तो वैसे ही इग्नोर या अल्फा को इग्नोर करते ही थे, ये तो हम पहले से ही कर रहे हैं। तो therefore neglect y with respect to x, and since k1 is small, therefore neglect x with respect to 0.1. हाँ स्नेहा बेटा बिल्कुल 100 टाइम्स पे तो इग्नोर कर ही देंगे, 10 टाइम्स पे भी कभी-कभी इग्नोर कर देते हैं। तो देयरफॉर देखो भाई अब क्या आ गया, के वन की वैल्यू क्या थी अपने पास, ten to the power minus five is equal to x plus y into x minus y upon 0.1 minus x, and 10 to the power minus 9 is equals to x plus y into y upon x minus y. अब निग्लेक्ट करते हैं, देखो जरा ये x के रिस्पेक्ट में y, x के रिस्पेक्ट में y। अच्छा एक और बात भाई, समेशन और सब्सट्रैक्शन में तो इग्नोर हो गया है ना, ये y इग्नोर कर सकता हूं क्या? नहीं, है ना। हम 100 प्लस 1 को अप्रोक्सीमेटली 100 लिख सकते हैं, या चलो 10 प्लस पॉइंट वन को अप्रोक्सीमेटली 10 लिख सकते हैं, बट 10 इंटू पॉइंट वन को 10 लिख सकते हैं क्या? नहीं लिख सकते। तो छोटी वैल्यूज मल्टीप्लीकेशन में इग्नोर नहीं होंगी, ऐसे डिवीजन में इग्नोर नहीं होंगी। 10 प्लस 10 अपॉन पॉइंट वन को 10 नहीं लिख सकते भाई, राइट। तो मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन में कभी इग्नोर मत करना, ध्यान से, सिर्फ समेशन में और सब्सट्रैक्शन में इग्नोर करेंगे। तो ये इग्नोर हो गया और ये एक्स इग्नोर हो गया, तो अपने को अब वैल्यू क्या मिल गई, ten to the power minus five is equals to x square upon point one, और यहाँ मिल गई value ten to the power minus nine is equals to y या x into y upon x. तो ये x से x कैंसिल हो जाएगा, सीधे सीधे अपने को वैल्यू मिल गई x is equals to ten to the power minus three.
और y is equals to ten to the power minus nine. तो कुछ गड़बड़ की थी क्या भाई? टेन की पावर माइनस थ्री के रिस्पेक्ट में टेन के माइनस नाइन को इग्नोर करके कुछ गलत किया क्या हमने? नहीं किया ना, सही बात है कि कोई दिक्कत नहीं है सर, कर सकते हैं, अच्छी बात है सर, इग्नोर कर दिया अपन ने, लाइफ आसान हो गई, देखो कितनी जल्दी सॉल्व हो गया सब। तो अब आंसर आ गए अपने सारे। Therefore concentration of H plus which is equals to X plus Y which is approximately X is equal to ten to the power minus three. और अगर कोई पीएच पूछेगा तो क्या कहेंगे भाई? अगर किसी ने बोला नहीं पीएच बताओ, थ्री, ठीक बात है। अच्छा, concentration of H C O three minus ये थी x माइनस वाई, जिसको अप्रोक्सीमेटली हमने लिख दिया था x, तो ये भी ten to the power minus three. Concentration of C O three two negative was y which is ten to the power minus nine. और अगर कोई एच टू सी ओ थ्री पूछ लेता तो पॉइंट वन था माइनस एक्स, जिसको अप्रोक्सीमेटली हमने पॉइंट वन लिख दिया था, है ना। जैसे इसमें से point zero zero one minus भी कर दोगे तो पॉइंट जीरो नाइन नाइन आएगा। पॉइंट जीरो नाइन नाइन को अप्रोक्सीमेट करके वापस क्या लिख दोगे? पॉइंट वन ही लिख दोगे ना तुम, लिखोगे कि नहीं लिखोगे? अरे स्नेहा बेटा y को के टू में कहा, यहाँ भी तो इग्नोर, इग्नोर किया, देखो y तो इग्नोर्ड ही है हमेशा, के वन में भी तो इग्नोर किया। X के रिस्पेक्ट में y इग्नोर हो गया अपना, तो जनरल कहीं भी हो x के रिस्पेक्ट में y इज इग्नोर्ड। हाँ, अब इसको इग्नोर नहीं करोगे तो दो वेरिएबल की, दो वेरिएबल की क्वाड्रेटिक सॉल्व करनी पड़ेगी तुमको। तो स्नेहा बेटा इसमें x को कैसे इग्नोर करोगे बताओ? x मतलब ये तो वैसी बात हुई ना कि देखो point zero zero one plus zero point एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ में इसको तुमने अप्रोक्सीमेटली पॉइंट जीरो जीरो वन लिख दिया, ये तो कर सकते हो, बट मैं पॉइंट जीरो वन को किसके रिस्पेक्ट में इग्नोर करूं? भाई मैंने ये कहा कि point zero zero one plus zero point एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ में इसको मैंने इग्नोर कर दिया, ये चलता है। बट अब यहाँ इसको हटाने के बाद तो मेरे को पॉइंट जीरो जीरो वन तो लिखना ही पड़ेगा ना, इसको, इसको कैसे हटाऊं मैं अब? इसको तो किसी के रिस्पेक्ट में इग्नोर नहीं कर सकता ना, क्योंकि यहाँ और कुछ है ही नहीं। यहाँ मैंने कर दिया क्योंकि यहाँ मुझे दिख रहा है कि point one minus point zero zero one में से इसको मैं अप्रोक्सीमेटली इग्नोर कर सकता हूँ, ठीक है।
ऑल राइट, लिखा, ये आपके आंसर्स आएंगे। कैसी कैसी बातें कर रहे हैं आज लोग यार मोहित, मतलब के टू को इग्नोर कर दो बेटा, के टू को कहाँ, किसके रिस्पेक्ट में इग्नोर कर दूं, मतलब कैसी बातें कर रहा है। के टू किसी के समेशन में लिखा हो तो इग्नोर कर दूं क्या, इसको जीरो लिख दूं क्या, टेन के माइनस नाइन की जगह जीरो लिख दो सर। कैसी बातें कर रहे हो यार, सुन तो लो कि लॉजिक क्या बताया, मतलब रट क्यों रहे हो बात को, मतलब इतना सिंपल <laughs> इतना सिंपल मैथमेटिकल लॉजिक है कि भाई तुम वैल्यूज रख के देखो कि तुमको अगर ये मैथमेटिकल अप्रोक्सीमेशन सिखाया जा रहा है कि टेन प्लस पॉइंट वन को अप्रोक्सीमेटली दस लिखने में ज्यादा हानि नहीं है तो लिख दो, तुम्हें प्रॉपर लिखना है तो टेन पॉइंट वन लिखो। दिक्कत ये है कि टेन पॉइंट वन तो तुम लिख दोगे, लेकिन तुमको ये क्वाड्रेटिक सॉल्व करनी नहीं आती ना कि x square plus y square, sorry x square minus y square और एक्स वाई अगर टर्म आ रहा है तो एक्स वाई के टर्म की क्वाड्रेटिक सॉल्व करनी नहीं आती ना तुमको। हालांकि यहाँ तो चलो कैंसिल हो जाएगा, बट यहाँ रह जाएगा ना एक एक्स वाई का टर्म, यहाँ आएगा x, x y plus y square आएगा। अब इसको सॉल्व कैसे करोगे तुम, तो ये दिक्कत है, इसलिए तुमको अप्रोक्सीमेशन सिखाया है बिल्कुल। तो तुमको रैंडम वेरिएबल्स, रैंडम तो नहीं कहेंगे, उन वेरिएबल्स को अपन इग्नोर करेंगे जिनको सॉल्व करने में दिक्कत आएगी और हम लॉजिकली सॉल्व कर सकते हैं। तो ये तुमको सीखना है इग्नोर कैसे करना है। इतना टाइम एक क्वेश्चन में नहीं लगा सकते भाई, और एक क्वेश्चन से अप्रोक्सीमेशन नहीं आएगा। अभी सीखेंगे ना आगे भी कहाँ कहाँ अप्रोक्सीमेट कर सकते हैं, कैसे कैसे कर सकते हैं। तो आयुष बेटा तू कर लेना, एक काम करना, तू ग्राफ बनाना और बैठ के सॉल्व करना, मैंने बिल्कुल मना नहीं किया है, है ना। अगर ग्राफ से सॉल्व कर सकते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं, बात सही है। तो लेकिन बनाना तुम बैठ के ग्राफ Ionic Equilibrium में और फिर IIT को बोल देना टाटा बाय बाय। तो मैं कह रहा हूं कि देयर इज नो पॉइंट, इन बातों का कोई मतलब थोड़ी है कि ये कर सकते हैं वो कर सकते हैं, करने को तो बहुत कुछ कर सकते हैं, तो करना क्या है बेटा, लॉजिकली जो सही चीज है वो करेंगे ना।
चलो लिखो। और एक सवाल, मुझे लगा था कि कर लोगे यार तुम लोग, तो इस बात को बहुत मुश्किल से एक्सेप्ट कर रहे हो कि नहीं सर हम तो लाएँगे ही नहीं अप्रोक्सीमेशन, मतलब सीखना पड़ेगा, मतलब लाइफ ब्लैक एंड व्हाइट में नहीं चलती है भाई। चलो चलो और अप्रोक्सीमेशन करेंगे, अभी तो पूरे चैप्टर में अप्रोक्सीमेशन करने हैं अपने को, और लॉजिकल ऐसे मन गणन ऐसे नहीं कि मतलब मन चाहा वहाँ मान लिया, सोच समझ के अप्रोक्सीमेशन करेंगे, और सिंपल है, मुश्किल काम नहीं है। लिखो। हाँ रूपांशु बोल बेटा, वैसे तो सवाल बोलना है मेरे को। 100 ml of a solution, 100 ml of a solution contains 0.1 molar H2S in bracket Ka1 is equals to 10 to the power minus 7 and Ka2 is equal to 10 to the power minus 14 and 0.05 molar H2SO4, comma, then calculate equilibrium concentration of H plus, HS negative और S2 negative. इन तीन की बतानी है तुमको Equilibrium कॉन्सेंट्रेशन। अब मैंने इस क्वेश्चन में पिछले क्वेश्चन से कुछ एक एक्स्ट्रा चीज ऐड कर दी है। तो यहाँ पे तुम्हारे पास एक वीक एसिड है और दूसरा क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, है ना। तो Equilibrium किसका लिखोगे तुम, पहले तो मुझे ये बताओ, Equilibrium किसका लिखोगे? वीक एसिड का, H2S का। बिल्कुल सही बात है। तो मैं तुम्हें थोड़ी हेल्प कर रहा हूँ, उसके आगे तुमको करना है। सुनना बात को। आपके पास H2SO4 है 0.05 मोलर, तो ये टूट के आपको देगा twice of H plus plus SO4 2 negative. तो H plus की कॉन्सेंट्रेशन कितनी आएगी <clears throat> यहाँ पर H2SO4 की वजह से? <clears throat> 0.1 आएगी। SO4 की पूछी नहीं है, बट अगर बतानी हो तो 0.05 मोलर आएगी, इतनी ही आएगी वैल्यू। <clears throat> हम्म, अब ये तो आ ही गया, ये सॉल्यूशन के अंदर है, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है कि भाई दो H प्लस टूट गए, एक H two S O four से तो point one molar H two S O four आ गया और sulphate point zero five molar आ गया। सल्फेट की कोई कॉन्सेंट्रेशन पूछेगा तो बता देंगे डायरेक्ट, इसमें तो और कुछ करने की जरूरत नहीं है, है ना। अच्छा, और जिन भी लोगों को डाउट आ रहे हैं सुनना ध्यान से, अगर तुम मेरी बात ध्यान से सुनते चलोगे तो तुमको डाउट नहीं आएगा। पॉइंट इसके तुम बात सुन रहे हो, अगर तुम बीच बीच में लिखते चलोगे तो तुमको नहीं समझ में आएगा, है ना। I am explaining how to think और व्हाट कैन यू कंक्लूड, किसी चीज से क्या कंक्लूजन निकाला जा सकता है। तो इतनी बात से हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि हमारे पास H two S O four से मिलने वाला H plus point one molar है, S O four two negative जो है वो zero point zero five molar है। S O four two negative solution में और कहीं से आना नहीं है तो उसकी कॉन्सेंट्रेशन जीरो पॉइंट जीरो फाइव ही रहेगी। क्या H प्लस को मैं यही कह सकता हूँ कि डायरेक्टली पॉइंट वन लिख दो सर, H प्लस सिर्फ यही है, इतना ही है? नहीं कह सकते। अभी हमारे पास एच टू एस भी है, तुमको देखना पड़ेगा, हो सकता है इतना ही आए, हो सकता है नहीं आए, बट लिखना पड़ेगा। तो एच टू एस का जब Equilibrium लिखोगे तो पहले एक H प्लस निकालेंगे और एच एस नेगेटिव बचेगा। और ये बात सुनते जाना मैं क्या क्या कह रहा हूँ, जो मैं कह रहा हूँ वो इंपॉर्टेंट है कि कैसे लिख रहे हैं हम। तो हम एक H प्लस रिलीज कर रहे हैं तो बच रहा है एच एस नेगेटिव, इसका Equilibrium कांस्टेंट के वन की value ten to the power minus seven है ना। अभी रुक जाओ, लिखना मत, पहले देख लो स्क्रीन पर ध्यान से कि मैं कैसे लिख रहा हूँ, क्या बोल रहा हूँ, उसके बाद लिख लेना। और अगला Equilibrium बनेगा H S negative in equilibrium with H plus plus S two negative, इसका के टू आएगा ten to the power minus fourteen. और अभी भी कोई नहीं लिखेगा, पहले पूरी बातें सुनेंगे सब। एच टू एस की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है ये बताओ मेरे को, जीरो पॉइंट वन मोलर, ठीक है, है ना। अभी इसको तोड़ा नहीं है हमने, अभी इसको नहीं तोड़ा है तो किसी और की कॉन्सेंट्रेशन इसमें पता है कि ऑलरेडी प्रेजेंट है बिना एच टू एस को तोड़े हुए, किसी और की कॉन्सेंट्रेशन है, देखो जरा ध्यान से, है H प्लस की है, कितनी है, पॉइंट वन ऑलरेडी है, H two S O four से मिलेगा ना पॉइंट वन अपने को, तो पॉइंट वन और पॉइंट वन बिना एच टू एस को तोड़े हमारे पास H plus already point one point one available है, ठीक है। अब हम मान लेते हैं कि एच टू एस का डिकम्पोजिशन एक्स हुआ था, तो यहाँ H प्लस बनेगा एक्स और एच एस नेगेटिव बनेगा एक्स। अभी भी लिखना नहीं है भाई, लिखने का टाइम दूँगा मैं, पहले स्क्रीन देखते रहो और सुनते रहो क्या कह रहा हूं मैं। एच टू एस अगर एक्स टूटा था तो H प्लस एक्स बन गया उससे और एच एस नेगेटिव एक्स बन गया, तो अगले Equilibrium के लिए क्या आ गया मेरे पास, एच एस नेगेटिव एक्स और एच प्लस एक्स आ गया।
ठीक है, लेकिन अभी एच एस नेगेटिव और टूटेगा, तो एच एस नेगेटिव टूटेगा तो उसमें से कुछ खत्म हो जाएगा, माइनस वाई हो जाएगा, तो एच एस नेगेटिव कम हो गया। <clears throat> और एच एस नेगेटिव टूटने पे एच प्लस और बनेगा, कितना बनेगा, वाई। तो एच प्लस की कॉन्सेंट्रेशन आ गई point one plus X plus Y, और एच टू नेगेटिव की कितनी आ गई, वाई, है ना। अब इतना लिखो पहले, इसके बाद मैं तुमसे अप्रोक्सीमेशन की बातें पूछूँगा, है ना। इतना लिखो जल्दी से, फिर मैं अप्रोक्सीमेशन की बातें पूछता हूँ कि किस किस को इग्नोर कर सकते हैं। पर point one molar H plus कैसे बेटा, ये क्या है तेरे पास, ये क्या है, जल्दी बता। रिएक्टेंट नहीं है बेटा, एच टू एस ओ फोर से मिलने वाला एच प्लस है। तो एक सोल्यूशन के अंदर तेरे पास H two S O four था और एच टू एस था, तो ये देगा एच प्लस और ये भी देगा एच प्लस। अब इससे मिल रहा है तेरे को पॉइंट वन, इसको तोड़ने से एक्स मिल रहा है, फिर ये और टूट रहा है तो वाई मिल रहा है, तो टोटल एच प्लस की कॉन्सेंट्रेशन तो point one plus X plus Y आएगी ना। आयुष मुझे कैसे पता कि भाई, हाँ दिमाग तो लगाना, थोड़ा तो दिमाग लगाना पड़ेगा भाई। आयुष कह रहा है कि सर आपको कैसे पता है कि H two S O four strong है? बेटा के दे रखा है कि H two S O four का, वैसे तो पता होना चाहिए कि it is a strong electrolyte, but weak electrolyte का जनरली के होता है ना हमारे पास, बाकी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट करते करते आ जाएगा। हाँ लिखा यहाँ तक, बहुत सारे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट से पता चल जाएगा। यहाँ तक लिखा। अब करते हैं इग्नोर करने की बात, है ना। तो ये के वन के टू का रेशियो कितना आ रहा है भाई, टेन की पावर सेवन। तो किसको इग्नोर करते हैं, Y with respect to X, ठीक है। तो मैं स्टेटमेंट लिख रहा हूं, बाद में तुम लिख लेना, पहले देख लो। तो since K A one by K A two is ten to the power seven, therefore ignore y with respect to x। और दूसरी बात, दूसरी बात सुनना, के वन छोटा है, तो किसको इग्नोर करेंगे, किसके रिस्पेक्ट में? Ignore x with respect to point one, बिल्कुल। तो देखो y इग्नोर हुआ x के रिस्पेक्ट में, देखना जरा स्क्रीन पे, फिर लिख लेना, y इग्नोर हुआ x के रिस्पेक्ट में, और मैं कलर चेंज करके मार्क कर रहा हूं, x इग्नोर हुआ पॉइंट वन के रिस्पेक्ट में। तो इग्नोर क्यों किया? क्योंकि इग्नोर करने से हमारी लाइफ आसान हो गई। कैसे आसान हो गई कि अब मैं लिख सकता हूं कि K A one is equal to point one into x upon point one is equal to ten to the power minus seven. Therefore, x is equals to 10 to the power minus 7 and Ka2 is equal to 0.1 into y upon x is equal to 10 to the power minus 14. Y is equals to 10 to the power minus 14 into x upon 0.1. तो y is equal to 10 to the power minus 20 आ रहा है क्या x की वैल्यू रखने के बाद? <clears throat> आ रहा है या नहीं आ रहा है? तो अब तुमने जो अप्रोक्सीमेशंस लिए थे तुम उनको भी चेक कर लो कि भाई हमने कुछ गलत तो नहीं मान लिया। तो 10 की पावर माइनस ट्वेंटी को इग्नोर किया, 10 की पावर माइनस सेवन के रिस्पेक्ट में कुछ गलत किया क्या? नहीं किया, ठीक बात है भाई। और 10 की पावर माइनस सेवन को इग्नोर किया पॉइंट वन के रिस्पेक्ट में, तो इसमें कुछ गलत किया क्या हमने? नहीं किया। तो बस ये अप्रोक्सीमेशंस लेके हमारा काम आसान हो गया। नहीं तो हमको दो वेरिएबल की क्वाड्रेटिक सॉल्व करनी पड़ती, जो मुश्किल काम है, जो हम नहीं करेंगे। ठीक है, तो ये बेसिकली अप्रोक्सीमेशंस तुम्हें बता दी हैं कि भाई वैल्यूज अगर k की ऐसी रहती हैं तो ये वैल्यूज x और y की इतनी ही आनी है, तो आप इनको इग्नोर कर दो। क्यों आपको फालतू परेशानी मोल लेनी है कि भाई दो वेरिएबल की क्वाड्रेटिक कैसे सॉल्व करें, क्या करें। Make your life easy. और देखो पहले सवाल में सब कुछ समझ में नहीं आएगा, मतलब समझ में आएगा बट यूज करना नहीं आएगा, है ना। तो साइकिल चलाना सीखी थी तुमने, तो सामने वाले ने समझाया होगा कि बेटा हैंडल पकड़ना है, पैडल मारना है, तो समझ में तो आ गया होगा। यूज करना आ गया था क्या पहली बार में?
नहीं आया था ना? तो वैसे ही questions के साथ भी होगा भाई कि प्रैक्टिस करने से चीजें आती हैं, सुन के समझ तो आ जाता है कि हाँ करना है ऐसे, बट करना तो प्रैक्टिस से आता है ना खुद का। तो अप्रोक्सीमेट करना कैसे वो पहले सवाल में मैंने बता दिया, बट करना आ थोड़ी जाएगा पहले सवाल में, कम से कम चार पांच सवाल करोगे तो आएगा। बिल्कुल सही बात है ना। Knowing something and understanding something are two things. सही कह रहा रूपांशु के थ्योरी और प्रैक्टिस अलग अलग बातें हैं। तो किसी चीज को जानना और किसी चीज को यूज कर पाना दो अलग अलग बातें हैं। Knowing is the first part, understanding is the second part. तो समझाने से आप सिर्फ जानते हो, आपको आता नहीं है। दिक्कत ये है कि हम मान लेते हैं कि हमने जान लिया तो हमको आ गया, ये मिस्टेक है। नोइंग और अंडरस्टैंडिंग को हम एक मान लेते हैं कि if we know that means we understand, that is wrong. ठीक है, पढ़े आगे, लिख लिया अब तक तो इतनी बातों में तो सबने लिख लिया होगा। बिल्कुल, सवाल करने में भी होता है, क्वेश्चन एक बार आपको बता दिया जाता है, उसके बाद भी आप अगर जैसे टफ क्वेश्चन है किसी भी सब्जेक्ट में आपको टीचर्स ने बता दिया है, आपने एक बार देख लिया होगा, उसको आप बंद करके रख देना और घर जाके दोबारा ट्राई करोगे तो आपसे पहली बार में फिर भी नहीं होगा, और ये आप कभी भी नोटिस कर लेना। तो ये होता है कि भाई एक टफ क्वेश्चन अगर क्लास में कराया है तो आपको समझ में आ गया कि कैसे कराया, बट आप जब उसको खुद करने जाते हो तो नहीं होता। ऐसा होता है कि नहीं होता? तब तक नहीं होगा जब तक उसको प्रैक्टिस नहीं करोगे, है ना। उसको प्रैक्टिस करना जरूरी है। <laughs> बिल्कुल, तो ये समझो इस बात को, है ना, ये समझना बहुत जरूरी है कि इसीलिए किसी एक सवाल को एक बार करना मतलब होना नहीं होता है। अच्छे सवालों को मार्क करके रखो और उन सवालों को रिपीट करो, है ना, जब तक ऐसे लेवल नहीं आ जाए कि वो सवाल पेपर में आया और हमने देखते से ही हमको समझ में आ गया कि क्या करना है, तब हम मानते हैं कि वो सवाल हमको करना आ गया, तब वो सवाल हमें JEE में हेल्प करेगा, है ना। इसलिए रिपीट प्रैक्टिस जरूरी है। चलो चलो आगे बढ़ते हैं। Next heading, mixture of weak monoprotic acids और वीक मोनोएसिडिक बेसिस। तो अभी तक हमने क्या किया, या तो एक वीक एसिड लिया मोनोप्रोटिक, या हमने एक वीक एसिड लिया पॉलीप्रोटिक, या फिर हमने तीसरा केस अभी इसी में देखा कि Polyprotic एसिड में आपने स्ट्रॉन्ग एसिड मिला दिया। तो Equilibrium अभी तक एक ही एसिड का लिखना पड़ रहा था, ऐसा ही हो रहा था।
Equilibrium एक ही एसिड का लिखना पड़ रहा था, हाँ या ना? अभी हम दो वीक एसिड लेंगे या दो वीक बेस लेंगे और उसका मैं फॉर्मूला डिराइव कराऊँगा, आपको हर बार Equilibrium लिखने की जरूरत नहीं है, आपको फॉर्मूला डिराइव करवाया जाएगा, आपको फॉर्मूला जरूर याद रखना पड़ेगा। तो डेरिवेशन रिवाइज करते रहो, लेकिन फॉर्मूला आपको याद रखना है। इसलिए मैंने कहा है चैप्टर को कंटिन्यूस रिवीजन चाहिए, क्योंकि इसमें जो केसेस हैं वो आपको धीरे धीरे आ जाने चाहिए। तो अगली heading, mixture of weak monoprotic acids और वीक मोनोएसिडिक बेसेस, यहाँ भी साइमल्टेनियस Equilibrium आएगा। Mixture of weak monoprotic acids और वीक मोनोएसिडिक बेसेस। तो अब अपन क्या कर रहे हैं, अपन एक कंटेनर में एक से ज्यादा एसिड ले रहे हैं। तो मान लो दो वीक एसिड ले लिए, एच ए और एच बी, इनकी कॉन्सेंट्रेशन और इनका एसिड डिसोसिएशन कांस्टेंट। तो हम कॉन्सेंट्रेशन वेरिएबल लेके चल रहे हैं सी वन और सी टू, और डिसोसिएशन कांस्टेंट एक का के वन और दूसरे का के टू, ये ले लिया हमने। इतना लिखो, फिर अब इसको समझते हैं कि भाई इसमें H plus की कॉन्सेंट्रेशन कैसे लिखेंगे। लिखा सबने? तो ये सॉल्ट हाइड्रोलिसिस के पहले हमारा लास्ट केस रहेगा। लिखा लिखा, ठीक है। तो देखो अब अपन लिखेंगे दो इक्विलिब्रियम्स, किस किस का, दो एसिड हैं, दोनों के इंडिविजुअल Equilibrium लिखेंगे। आपके पास एक एसिड है एच ए, ये Equilibrium बनाएगा H plus और ए नेगेटिव के साथ, इसका Equilibrium कांस्टेंट के ए वन, और दूसरा एसिड है आपके पास एच बी, इसका Equilibrium H plus और बी नेगेटिव के साथ, और इसका Equilibrium कांस्टेंट के ए टू। तो एट Equilibrium लिखेंगे हम, तो इसकी कॉन्सेंट्रेशन इनिशियल सी वन थी, इसकी कॉन्सेंट्रेशन इनिशियल सी टू थी। डिग्री ऑफ डिसोसिएशन अगर अल्फा वन और अल्फा टू मान लें, जैसे अगर ऊपर लिख दें, अगर हम लिख दें कि भाई डिग्री ऑफ डिसोसिएशन जो है इसका अल्फा वन ले लिया और इसका अल्फा टू ले लिया, तो C one minus C one alpha one हो जाएगा और C two minus C two alpha two हो जाएगा। तो H plus पहले Equilibrium से सी वन अल्फा वन बना और A minus C one alpha one बना, और H plus दूसरे Equilibrium से जो आया वो आया सी टू अल्फा टू और बी नेगेटिव आया सी टू अल्फा टू। तो H plus की नेट कॉन्सेंट्रेशन क्या आएगी भाई Equilibrium में? एक ही सॉल्यूशन के अंदर दोनों हैं Equilibrium, तो सम ऑफ बोथ करना पड़ेगा ना, बिल्कुल। तो सी टू अल्फा टू और यहाँ C one alpha one condition अपनी आ जाएगी Equilibrium तक। साइमल्टेनियस Equilibrium में कॉन्सेंट्रेशन ऐसे लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे, बिल्कुल। अब अपन इसको सॉल्व कर लेंगे। लिख लो, लिख लो, मैं टाइम दे रहा हूं तुमको, इसको लिख लो, तब तक मैं सिर्फ एक्सप्रेशन लिख रहा हूं, कुछ समझाने वाली बात नहीं है, तो राइट इट डाउन। लिखा क्या? आगे लिख दूं, स्क्रॉल अप कर दूं?
तो के वन में C one alpha one plus C two alpha two into C one alpha one upon C one into one minus alpha one, और इधर के ए टू में C one alpha one plus C two alpha two into C two alpha two upon C two into one minus alpha two. अब अगर के वन के टू छोटे हैं तो क्या मैं वन के रिस्पेक्ट में अल्फा वन को इग्नोर कर सकता हूं और अल्फा टू को इग्नोर कर सकता हूं? तो मैं यहाँ एक स्टेटमेंट लिख दूंगा, since weak acids that is Ka1 and Ka2 are small, therefore alpha 1 and alpha 2 are small, therefore 1 minus alpha 1 is approximately 1 and 1 minus alpha 2 is approximately 1. तो यहां से अपने को दो इक्वेशन मिल जाएंगी। इसको मैं इग्नोर करके C1 इधर ले जाता हूं और इसको भी इग्नोर करके C2 इधर ले जा रहा हूं और इसको मल्टीप्लाई कर देता हूं मैं। या चलो इसको ऐसे रख लेंगे, बट हम C1 इधर ले गए और इधर C2 इधर ले गए। तो हमने दो इक्वेशन बना दी, Ka1 C1 is equals to C1 alpha 1 plus C2 alpha 2 into C1 alpha 1 और Ka2 C2 is equals to C1 alpha 1 plus C2 alpha 2 into C2 alpha 2। ये इक्वेशन 1 और 2 हमने बना ली। अच्छा, हमको चाहिए क्या? कॉन्सेंट्रेशन ऑफ H plus चाहिए, है ना। डिवाइड तो कर सकते हैं बट उससे अच्छा तरीका है अपने पास, है ना, और अच्छा तरीका है। अपनी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ H प्लस क्या है, देखो C one alpha one plus C two alpha two है ना कॉन्सेंट्रेशन ऑफ H प्लस। तो उससे अच्छा तरीका क्या है अपने पास, अपन कर देते हैं इक्वेशन 1 प्लस इक्वेशन 2। तो इससे क्या होगा, देखो K A one C one plus K two C two is equal to C one alpha one plus C two alpha two का होल स्क्वायर। देख लो जरा बन रहा है कि नहीं बन रहा। सी वन अल्फा वन का square plus C two alpha two का square plus C one alpha one C two alpha two plus C one alpha one C two alpha two, तो C one alpha one plus C two alpha two का होल स्क्वायर बन जाएगा। अभी हमने क्यों किया, क्योंकि एक्चुअली हमारे पास अल्फा वन अल्फा टू की वैल्यू नहीं थी। देखो जनरली क्या होता है, तुम्हें एसिड्स की कॉन्सेंट्रेशन पता होती है और के पता होता है, अल्फा तो कैलकुलेट करना पड़ता है।
तो अगर अल्फा नहीं पता हो, अल्फा दे दिया तो, तो फिर सीधे H प्लस ही आ जाएगा, बट अगर अल्फा नहीं पता हो फिर H प्लस निकालना हो तो अपना काम यहाँ से आसान होता है। तो यहाँ से अपने पास काम की चीज आ गई कि concentration of H plus is under root of K one C one plus K two C two. तो के वन के टू, अरे वेजेक्शु बेटा इसको और इसको जोड़ दिया मैंने, है ना। ले तेरे को एलिमेंट्री मैथ्स भी करके बतानी पड़ेगी। ये इसको मल्टीप्लाई करना जरा, सी वन अल्फा वन का whole square plus C one alpha one C two alpha two, नीचे आएगा सी टू अल्फा टू का whole square plus C one alpha one C two alpha two, इन दोनों को जोड़ेगा तो आएगा सी वन अल्फा वन का whole square plus C two alpha two का whole square plus two C one alpha one C two alpha two. बेटा अब इससे ज्यादा भी मैच लिखवाएगा क्या मुझसे? अब ये भी बताऊँ कि ये कैसे बन गया। अच्छा ठीक है, समझ में आ गया ना, ठीक है। तो अल्टीमेटली बस अपने को यही करना था कि H प्लस की कॉन्सेंट्रेशन चाहिए थी, और यहाँ से एक जनरलाइज्ड इक्वेशन बता दूँगा। दो वीक एसिड आए तो, तो ये हो गया। बेटा अगर तीन वीक एसिड होते तो क्या बन जाएगा? क्यूब नहीं, यहाँ के थ्री सी थ्री आ जाएगा ना, चार हो गए तो के फोर सी फोर आ जाएगा। तो अपन एक जनरल इक्वेशन लिख देते हैं, ये तो दो के लिए आ गया। तो जनरल इक्वेशन क्या आ गई कि concentration of H plus is under root of summation of I equal to one to N K A I C I.
Under root of summation of K I C I अपन ने जनरल लिख दिया। I denotes number of acids, कोई कितने हैं, जैसे एक है <clears throat> तो के वन सी वन, दो है तो के टू सी टू, तीन हो गए तो के थ्री सी थ्री, चार हो गए तो के फोर सी फोर, पांच हो गए तो के फाइव सी फाइव, चलता जाएगा वो तो जनरली समेशन का इक्वेशन टर्म आ गया। <clears throat> ये है ना weak acid, only for weak acid, बिल्कुल याद रखना भाई, mix for mixture of weak acids ही है भाई, स्ट्रॉन्ग एसिड नहीं आना चाहिए इसमें, स्ट्रॉन्ग एसिड आ गया तो उसको अलग से सॉल्व करना पड़ेगा। For mixture of weak acids only, ठीक है, स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग नहीं मिला देना है। लिखा? अच्छा, इसके बाद कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए नेगेटिव भी अगर लिखें तो वो थी हमारे पास C one alpha one which is equal to, देख लो एक बार, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए नेगेटिव या सी वन अल्फा वन को हम लिख सकते हैं K A one C one upon concentration of H plus लिख सकते हैं क्या, देख लो एक बार, लिख सकते हैं ना। ये सी वन ऊपर चला गया, वन, ये अल्फा तो इग्नोर हो गया था और ये नीचे आ गया, this is concentration of H plus, तो this is K one C one upon concentration of H plus या K one C one upon root of K one C one plus K two C two. Similarly, concentration of B negative is C2 alpha 2, which is K2 C2 upon concentration of H plus, which is K2 C2 upon under root Ka1 C1 plus K2 C2. तो ये अपन ने जनरल कर लिया, फिर इसको मैं एक वैल्यूज के साथ भी सॉल्व करवा देता हूँ क्वेश्चन आपको।
ये भले ही मत याद रखो, ये तो ठीक है, मतलब ये मत याद रखो, ये अगर पूछे तो सॉल्व कर लेना Equilibrium, बट H प्लस का डायरेक्ट याद रखो, ये याद रखना है H प्लस का। और बेस हुए तो कैसे लिखेंगे वो H माइनस का ही बता देता हूँ, है ना। ये तो अभी क्या क्वेश्चन करने के लिए लिख लिया अपन ने कि भाई जरूरत, वैसे ये वाला इतना याद रख, मतलब ये, ये तुमको Equilibrium से मिल जाएगा, और अगर H प्लस का फॉर्मूला याद हुआ तो ये डायरेक्ट आ ही जाएगा, ठीक है। ये तो Equilibrium लिखने से आ जाएगा तुम्हारे पास, और H प्लस का फॉर्मूला याद हुआ तो ये तो बन जाएगा, तो इसको अलग से मत याद रखो, है ना, ये Equilibrium से आ जाएगा, बट H प्लस याद रखो। लिख लिया सबने? अल्फा इसमें, हम्म, इसमें ऐसे डायरेक्ट अल्फा नहीं आएगा यार बेटा, अल्फा के लिए तो तुमको सॉल्व करना पड़ेगा, मेहनत लगेगी। <laughs> ये तो हमने अल्फा को सबसाइड करके हटा के डायरेक्ट आंसर निकाल दिया, इसमें अल्फा की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि दो अलग अलग अल्फा है, है ना। तो लिखो एक, अच्छा एक फॉर्मूला और लिखवा दूं बेस वाला, फिर तुमको लिखवाता हूँ। यहाँ लिख लेना, in mixture of weak bases in bracket monoacidic, तो उसमें तुम्हारे पास OH नेगेटिव का फॉर्मूला आएगा कि concentration of OH minus is equals to root of K B one C one plus K B two C two अगर दो हुए, और अगर जनरल लिखना हुआ तो वो भी लिखवा देता हूं मैं कि concentration of OH negative is equal to summation of I equal to 1 to n K B I और सी आई। तो फॉर्मूला वैसे ही रहेगा, बस बेस है तो OH माइनस आ जाएगा H प्लस की जगह और K की जगह K B। तो it's not tough to remember, it's very very easy. लिखा सबने? क्वेश्चन कर लें, लिखो क्वेश्चन। <laughs> हाँ पर्व आसान करेंगे, चिंता मत कर। लिखो, an aqueous solution contains An aqueous solution contains 0.2 molar CH3COOH. This is acetic acid and 0.04 molar HCOH. This is formic acid, bracket closed, full stop. Calculate pH of the solution and concentration of HCO negative at equilibrium conditions in bracket given Ka for CH3 COOH <clears throat> is 10 to the power minus 5 and Ka for HCOH is 10 to the power minus 4. तो ये तुमको बताना है। मैं कुछ वैल्यूज दे देता हूँ लॉग की, अगर जरूरत पड़े तुमको तो, तो ये सॉल्यूशन में नहीं, गिवन में ही लिख लेते हैं इसको। Log 2 is 0.3 and log 3 is, uh, कितना लोगे, 0.477 ले लो, ये भी गिवन है तुमको, ठीक है। और कॉन्सेंट्रेशन वगैरह अगर अंडर रूट में आ रही हो तो अंडर रूट में बता देना, आंसर चलेगा। करो भाई। तो H प्लस की कॉन्सेंट्रेशन आ गई पर ठीक है बेटा, अब इससे पीएच निकालो, H प्लस की कॉन्सेंट्रेशन आ गई तो मैं भी लिख देता हूं तब तक।
तो ये ten to the power minus five into zero point two plus ten to the power minus four into zero point zero four. So this comes out to be root of 2 plus 4 into 10 to the power minus 6. The concentration of H plus is root 6 into 10 to the power minus 3. यही आई क्या भाई H plus की कॉन्सेंट्रेशन सबकी? बिल्कुल। तो अब इससे pH निकाल लेते हैं। pH is negative log of root 6 into 10 to the power minus 3, which is 3 minus log of root 6. So pH is 3 minus half of log 6, which is 3 minus half of log 2 plus log 3. तो तुमको log 6 की वैल्यू डायरेक्ट नहीं दे रखी थी, इसलिए तुमको उसको जो वैल्यूज दे रखी हैं उसके टर्म में लिखना पड़ेगा। This gives you pH is equals to 3 minus half of 0.3 plus 0.477. कितना आ रहा है भाई pH? नहीं नहीं बेटा, ये स्ट्रॉन्ग एसिड्स कहाँ है, वीक ही तो है दोनों। Organic acids are generally weak, है ना, most of the organic acids are generally weak. हाँ भाई कितनी वैल्यू आ रही है? 2.615। नहीं नहीं नहीं, कितनी आ रही है वैल्यू? कैलकुलेशन मिस्टेक कर रहे हैं। अच्छा 2.615, 15 आ रही है क्या? नहीं, 2.61, अच्छा 161 तक तो आएगी, हाँ 1 के आगे क्या आएगी? 2 आ रही है क्या? हाँ मतलब 2.61 2.62 के बीच में आ जाएगी। हाँ हाँ, आई तो 2.615 बोला था, क्या बोला था? हाँ नहीं नहीं सही बोला था, 6115 नहीं आएगी, 61512 ऐसी कुछ आ जाएगी, ठीक है सही है सही है। तो ये आ जाएगी 2.61 समथिंग, ऐसे कुछ आ जाएगी, ठीक है। तो ये तो पीएच का आंसर आ गया। अब रही बात कॉन्सेंट्रेशन ऑफ HCO माइनस की, तो ये आएगा K two C two upon concentration of H plus, यही आएगा, आएगा या नहीं आएगा?
हम्म, तो कितना आ रहा है ये? Four into ten to the power minus six upon root six into ten to the power minus three. तो four by root six into ten to the power minus कितना लिख दूं भाई, कितना लिख दूं जल्दी बताओ। आज तो तुमसे बहुत मैथ्स करवा लिया मैंने, आज तो लग रहा है थक गए लोग कैलकुलेशन कर करके, जवाब ही नहीं दे रहे हैं या लिख लिख के थक गए हैं। माइनस थ्री, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ ये तो है। तो एक क्वेश्चन में एक काम करता हूँ, होमवर्क दे देता हूँ, ये लिख लो। <laughs> थक गए आज, कोई बात नहीं, होता है होता है, एंड ऑफ द डे है। एक क्वेश्चन होमवर्क देता हूँ, चलो। वैसे तो मैं सोचा था कि अभी करवा दूंगा, बट होमवर्क देता हूँ, तुमको भी थोड़ा सोचने का टाइम मिल जाएगा। <laughs> हाँ वो बात भी सही है पीयूष। लिखा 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 यहाँ तक सबने? लिखो भाई क्वेश्चन लिखो, मैं तुमको लिखवा रहा हूँ। लिखो 50 ml of 0.2 molar NH4OH in bracket Kb is equals to 10 to the power minus 5 is mixed with 150 ml of 2 molar C6H5 NH3OH in bracket Kb equal to 10 to the power minus 6. Then calculate equilibrium concentration of H plus and OH minus, है ना। इसमें भाई क्या क्या डिफरेंट हो गया? डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकते हो क्या इसमें तुम सीधे सीधे के वन सी वन रख के? यहाँ पे ये नहीं है ना। दिक्कत क्या है कि ये सी वन है क्या तुम्हारा, नहीं है। तुमने क्या मिक्स किया है ना चीजों को, इसके 50 एम एल को और इसके 150 एम एल को मिक्स किया है, तो तुमको क्या करना पड़ेगा, मिक्स करने पर इसकी कॉन्सेंट्रेशन निकालनी पड़ेगी नहीं? हाँ, तुम्हें पता करना पड़ेगा कि अगर इसको 50 एम एल से 150 एम एल मिक्स कर दिया तो वी वन फिफ्टी है, वी टू कितना लोगे बेटा, वी टू कितना लोगे, 200 इसके लिए। अच्छा, इसके लिए क्या करोगे, इसका वी वन कितना है 150 और इसके लिए वी टू कितना लोगे 200। तो तुमको सी टू दोनों के लिए निकालने पड़ेंगे ना, और इससे H प्लस आएगा कि OH माइनस आएगा, H प्लस आएगा या OH माइनस आएगा, क्या आएगा, OH माइनस, बिल्कुल। तो इसको करो, OH माइनस आ गया तो उससे H प्लस निकालना आता है अपने को। अगर सॉल्यूशन के अंदर OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन पता हो तो उससे H प्लस निकाल लेते हैं ना अपन KW का यूज करके। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। चलो तो हाँ, अगर टेम्परेचर नहीं दे रहा हूं मैं तो 25 मान के चलना बाय डिफॉल्ट, ठीक है। अगर मैंने क्वेश्चन में नहीं दिया है तो बाय डिफॉल्ट 25 मान के चलना, ठीक है। चलो तो ये कर लो, इस फॉर्मूले का एक एप्लीकेशन और रहेगा, उस पर एक ही क्वेश्चन रहेगा, वो तो 2-3 मिनट में हो जाएगा जल्दी से, है ना। तो ये क्वेश्चन होमवर्क है, आज मैं इससे ज्यादा नहीं पढ़ा रहा हूँ, तुम लोग भी थोड़ा थक गए हो। तो अगले lecture से अपन सॉल्ट हाइड्रोलिसिस स्टार्ट करेंगे, ये क्वेश्चन करने के बाद और एक केस और करने के बाद। बट, बट इस चैप्टर के साथ एक ही बात है बेटा कि इसको रिवाइज करते चलो, जो कुछ अभी तक पढ़ा है इन questions को देखते चलो, अप्रोक्सीमेशंस क्योंकि आगे यूज होंगे, है ना। तो करते रहेंगे अपन इसको रिवाइज, ठीक है। तो आज के लिए थ्योरी अपन यहाँ रोक लेते हैं। आज काफी काम करा लिया तुमसे मैंने, बट मजा आया।